नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Ankit blog पर। आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आज आपको Burhanpur की एक बहुत ही फेमस जगह काला ताजमहल दिखाने लाया हूँ। ये उसके बाहर का गेट है। दोस्तों, इसे काला ताजमहल इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये काले पत्थरों से बना हुआ है। दोस्तों, यह इमारत Burhanpur रेलवे स्टेशन से लगभग आठ से दस किलोमीटर स्थित आज़ाद नगर में स्थित है। काला ताजमहल, ये इसके बाहर का गेट है। देखिए दोस्तों, इस तरह के तरह का बना हुआ ये गेट है। और दोस्तों, ये है काला ताजमहल जो आपको ठीक सामने दिख रहा है, ये काला ताजमहल है। दोस्तों, इस इमारत का निर्माण जहांगीर के आदेश से 1622 से 1623 ईस्वी में अपने सेनापति शाहनवाज की याद में किया गया है। और इस काले ताजमहल के अंदर शाहनवाज और उसकी पत्नी की मज़ार है। ठीक उसी तरह जिस तरह ताजमहल जो कि आगरा में बना हुआ है उसमें मुमताज़ और शाहजहाँ की मज़ार है, उसी तरह ठीक इस काले ताजमहल में भी शाहनवाज और उसकी पत्नी की मज़ार है। तो दोस्तों देखिए, इस तरह का बना हुआ है ये ताजमहल, काला ताजमहल काले पत्थरों से बना हुआ है और इस तरह की उसमें इमारतें बनी हुई हैं, मीनारें बनी हुई हैं। दोस्तों, इस ताजमहल को देखने के लिए भी काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पर देश विदेशों से। और इस तरह की नक्काशी हो रखी है इस ताजमहल में पत्थर के अंदर। इस तरह की दोस्तों डिज़ाइन बने हुए हैं पत्थर के अंदर ताजमहल में और मीनारें बनी हुई हैं। और इन्हीं मीनारों को देखकर जो आगरा में ताजमहल बना हुआ है उसमें भी इस तरह की मीनारें बनाई गई हैं। बाकी ये छोटा है उससे आगरा के ताजमहल से, पर शाहजहाँ ने इससे प्रेरित होकर ही आगरा का ताजमहल बनवाया था। देखो दोस्तों, इस तरह की डिज़ाइनें हैं पर अब समय के साथ मिट गई हैं। इस तरह की डिज़ाइन नक्काशी की की गई है दीवारों के अंदर और इस तरह की पेंटिंग है जिसमें अच्छी चित्रकला बनी हुई है। और रोचक बात पता है दोस्तों क्या है कि इसमें से आज तक कलर फेड नहीं हुआ है। जितना भी अगर आपको निकला हुआ उखड़ा हुआ दिख रहा है तो वो केवल दीवार में से उखड़ा हुआ है, पर कलर आज की डेट में वैसा का वैसा ही रखा हुआ है, कलर फेड नहीं है, बिल्कुल एकदम साफ कलर रखा हुआ है। इस तरह की डिज़ाइन बने हुए हैं दीवार के अंदर। ये दूसरे गेट पर है इस तरह का डिज़ाइन और क्या फूलों की आकृतियाँ बनी हुई हैं।
ये छत में डिज़ाइन बने हुए हैं। ये है शहनवाज की मज़ार और उसकी पत्नी की मज़ार। इनकी ऐसा बताया जाता है कि असली मज़ार इसमें नीचे तहखाना है, उसमें है। ये तो केवल सैलानियों और जो देखने आने वाले उनके लिए है। और ये एक मीनार है, उसके नीचे का एरिया है। इस तरह की इसमें चार मीनारें बनी हुई हैं और चारों मीनारों में आपको दिखाऊंगा किस तरह की डिज़ाइन बने हुए हैं इन मीनारों के नीचे। चलिए दोस्तों, मैं दूसरी मीनार की तरफ चलता हूँ। और ये उसके बीच में इस तरह की डिज़ाइन बनी हुई है। अभी ये समय के साथ इस तरह का हो गया है। बाकी पुरातत्व विभाग इसको काफ़ी सहेज कर रखना चाह रहा है। हाल ही में पुरातत्व विभाग ने इस पर केमिकल से सफाई की है। देखिए दोस्तों, पत्थरों पर इस तरह की डिज़ाइन है, नक्काशी है और ये पत्थरों में डिज़ाइन बनाकर जाली बनाई गई है। शहनवाज खान दोस्तों सुप्रसिद्ध कवि, मुग़ल सेना के सेनापति रहे और अकबर के नौ रत्नों में से एक अब्दुल रहीम खाने खाना के बड़े बेटे थे शहनवाज, और काफ़ी पहलवान थे, काफ़ी शक्तिशाली थे, पर थोड़ी सी अपनी गलत आदतों के कारण उन्हें कम उम्र में ही देह त्यागना पड़ी। इस तरह की मीनारों के नीचे डिज़ाइन बने हुए हैं। दोस्तों, ये काला ताजमहल सुबह नौ बजे खुलता है और शाम को पाँच बजे बंद हो जाता है। जब भी कोई इसे देखने आए तो नौ से पाँच के बीच में आए। ये काला ताजमहल दोस्तों चाकोर आकार का है और एक गुम्बद जैसा दिखता है। इसके चारों तरफ चार मीनारें हैं जो कि मैं आपको दिखाई चुका हूँ चारों मीनारों को, जो कि धनुष आकार की बनी हुई हैं। देखिए दोस्तों, ये इस तरह का दिख रहा है इस साइड से, और इस तरह की मैंने आपको मीनारों के नीचे दिखा दिया है और इस तरह की ये मीनारें हैं।
काले पत्थर से बना होने के कारण इसे काला ताजमहल कहा जाता है। जैसा कि मैंने आपको दोस्तों पहले ही बताया है कि शाहजहाँ को आगरा में बना संगमरमर का ताजमहल का आइडिया इसी ताजमहल को देखने के बाद आया था। उसने इस ताजमहल को देखने के बाद विचार कर लिया था, सोच लिया था कि मैं भी अपनी बेगम के लिए ताजमहल का निर्माण कराऊंगा। और उसने प्रयास किया था पहले कि ये ताजमहल जो आगरा में बना हुआ है वो Burhanpur में हो जाए, पर ऐसा संभव नहीं हो पाया, तो उसे आगरा में बनाया गया। ठीक पास में ये पानदान महल है दोस्तों, ये भी दिखाऊंगा मैं आपको। तो दोस्तों इस तरह का दिख रहा है इस साइड से ये महल। इस तरह की दोस्तों इसमें मीनारें बनी हुई हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो दोस्तों आज है ना यहाँ पर काफ़ी सैलानी भी आए हुए हैं, भैया मिल गए हमको। भैया आपको कैसा लगा ये काला ताजमहल?
ये काला ताजमहल बहुत पुराना बना हुआ है और ये जहांगीर के सेनापति था Shah Nawaz, उसकी कब्रिस्तान यहाँ पे बनाई गई है। जो ओरिजिनल है वो ये नीचे है और ऊपर है। बहुत सारे लोग आते हैं देखने के लिए इसको। और मैं जिला भिंड से आया हूँ इसको देखने के लिए।
तो आप कहाँ से आए हैं भैया?
इसका बहुत चर्चा सुना है और इस इतिहास में भी बहुत अच्छा दिया है इनके बारे में। तो बहुत लोग देखने आया, मुझे ही बहुत अच्छा लगा।
अच्छा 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 अच्छा। तो दोस्तों हमने यहाँ पर है ना सैलानियों से बात करी, काफ़ी दूर से आए हुए हैं ये ताजमहल को देखने के लिए।
ऐसे।
तो दोस्तों हम पहुँच गए हैं पानदान महल। दोस्तों इसे पानदान महल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह पान के आकार का बना हुआ महल है, इसलिए इसका नाम पानदान महल पड़ा हुआ है। दोस्तों दोस्तों इस महल के बारे में हमको सही तरीके से जानकारी प्राप्त नहीं हो पाई है, जानकारी में मतभेद है, इसलिए मैं इसकी आपको जानकारी नहीं दे पाऊँगा। बाकी मैं इस इमारत को आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह की बनी हुई है। ये पान के आकार की बनी हुई इमारत है, इसलिए दोस्तों इसे पानदान महल कहते हैं। देखिए दोस्तों इस तरह की बनी हुई है ये इमारत, काफ़ी जर्जर स्थिति में हो गई है ये इमारत। और इसके अंदर इस तरह के दीवार में डिज़ाइन बने हुए हैं, ठीक हूबहू काले ताजमहल की तरह डिज़ाइन बने हुए हैं। और ठीक ये काले ताजमहल के पास बनी हुई इमारत है और काले ताजमहल की तरह ही इसमें डिज़ाइन बने हुए हैं दीवारों पर। छत में भी दोस्तों उसी तरह के डिज़ाइन है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ठीक काले ताजमहल की तरह भी छत में भी डिज़ाइन बने हुए हैं। दोस्तों आप देख ही रहे होंगे काले ताजमहल की तरह ही इसमें भी डिज़ाइन बने हुए हैं।
तो दोस्तों ये इमारत पानदान महल काले ताजमहल के ठीक पास में ही है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट कर कर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका सहयोग बहुत मिल रहा है मुझे, बहुत बहुत धन्यवाद।